आपका स्वागत है आज है साथ जून और साथ जून से जितने भी महतपूर्ण प्रश्ण बन का राते हैं हम उन पर चर्चा करेंगे हमारा पहला प्रश्ण है हाल ही में खवरों में रही उहल नदी पर किस पर्योजना को लेकर हिमाचर प्रदेश और पंजाब के बीच विवाद की आशंका है थिरोड जल विद्धुत पर्योजना, कानन विद्धुत पर्योजना, शानन विद्धुत पर्योजना या संजय विद्धुत पर्योजना तो शानन विद्धुत पर्योजना जो उहल नदी पर है इसी को लेकर हिमाचप्रदेश और पंजाब के बीच विवाद वढ़ने की आशंका जताई जा रही है उहल नदी पर इस्थित शानन विद्धुत पर्योजना के स्वामित्व को लेकर हिमाचप प्रदेश और पंजाब के बीच विवाद आरंभ होने की अशंका जताई जा रही है यह पर्योजना हिमाचप प्रदेश के जोगिंदर नगर में बरोट घाटी में इस्थित है उहल नदी थमसर ग्लेसियर से निकलती है यह ग्लेसियर धौला धार परवस्रेणी में इस्थित है यह नदी उहल घाटी से होकर बहती है यह चोहार घाटी के रूप में भी प्रशिद है उहल नदी ब्यास नदी का एक जलवेशिन है चोहार घाटी को पार करने के बाद उहल नदी ब्यास नदी में मिल जाती है हमारा अगला प्रशने देखेंगे हाल ही में किस देख की आर्थिक मंदी दुनिया की चोथी सबसे बड़ी वैस्विक मंदी अर्थवेवस्था बन गई है ब्रिटेन की आर्थिक मंदी जर्मनी की आर्थिक मंदी या इंगलेंड की आर्थिक मंदी जापान की आर्थिक मंदी तो अभी हाल ही में जर्मनी की आर्थिक मंदी जो दुनिया की सबसे बड़ी मंदी वाली आर्थिक मंदी वाली अर्थ विवस्था बन गई है जर्मनी दुनिया की चौथी सबसे बड़ी अर्थविवस्था वर्तमान में यूरो में गिरावट और 2023 के पहले तीन महीनों के दोरान अर्थविवस्था में अप्रत्याशित संकुचन के कारण मंदी का सामना कर रहा है संगी सांखी की कारियाले द्वारा जारी आकणों के अनुसार जन्वरी से मार्च के बीश जर्मनी के सकल घरेलू उतपाद जीडीपी में 0.3 प्रतिशत की कमी आई है यह पिछली तिमाही में 0.5 प्रतिशत की गिरावट के बाद है जिससे यह मंदी का अनुभव करने वाली यूरोप की सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्था बन गई है हमारा अगला प्रशन देखेंगे हाल ही में रेकिड ने कहां पहला डेटॉल क्लाइमेट रेजिलियन्ट स्कूल लॉंज किया है उतराखंड, नाइदिली, गुडगां या उत्तरप्रदेश तो अभी रेकिड ने उतराखंड में अपना पहला डेटॉल क्लाइमेट रेजिलियन्ट स्कूल लॉंज किया है विस परियावरन दिवस पर रेकिड ने अपने डेटॉल बनेगा स्वस्थ भारत अभियान के तहत उत्तरकाशी उत्तरखन में पहले डेटॉल क्लाइमिट रेजिलियन्ट स्कूल का घाटन किया है इस पहल का उद्देश स्कूलों को जलवायू लचीले समदायों के निर्मान के लिए आवश्यक उकरण और ज्ञान प्रदान करना है ग्लेशियर पिघलने, जनसंख्यावरिद्धी, भूकम्पी, गतिविधियों और प्राक्रतिक संसाधनों के अत्यधिक दोहन जैसे विभिन कारकों के कारण उत्तराखन जलवाय परिवर्तन के नकारात्मक प्रभावों के प्रति अत्यधिक संवेदंशील है हमारा अगला प्रस्म देखेंगे हाल ही में किस राज्य के भिवन्डी तालुका गाओं में भारत का पहला कारवन न्यूट्रल विक्सित किया जाएगा महाराष्ट, राजस्थान, उत्तरप्रदेश या मध्यप्रदेश तो अभी हाल ही में यह घोशना हुई है कि महाराष्ट के भिवन्डी तालुका गाओं में कारवन न्यूट्रल विक्सित किया जाएगा केंद्री राजमंत्री कपिल पाटिल ने हाल ही में ठाने जिले में इस्थित भिवंडी तालुका में भारत के पहले कारवन तटस्थ गाउं के विकास की घोशना की है सरकार ठाने जिले के भिवन्डी तालुका में एक कारवन तटस्थ गाउं विक्सित करने की दिशा में सक्री रूप से काम कर रही है इस पहल का उद्देश्य कारवन उद्दसर्जन को कम करना और एक स्वक्ष और हरित परियावरन के लिए अस्थाई प्रथाओं को बढ़ावा देना है हमारा अगला प्रशन देखेंगे हाल ही में किस राज के जूना खटिया गाउं में हरपा सभेता के पूर्व शहरी चरण के अवशेश प्राप्थ हुए हैं हर्याना, महाराश्ट्र, गुजरात या राजस्थान तो भी हाल ही में गुजरात के जूना खटिया गाउं में हरपा सभ्यता के पूर्वी शहरी चरण के कुछ अवशेश मिले हैं गुजरात के कच्छ जिले के जूना खटिया गाउं के बाहरी इलाके में 16 हेटेयर के विस्तार में सबसे बड़े नेक्रो पॉलिज में से एक जहां हरपा सभ्यता के पूर्वी शहरी चरण के अवशेश प्राथ हुए हैं यहां एक सीप की चूड़ी, मिटी के बरतन, पत्थर के ब्लेंड, यहां तक की मानव कंकाल के अवशेश भी मिले हैं एक नेक्रो पॉलिस विस्तरित कब्र इस मारकों के साथ एक बड़ा डिजाइन किया गया कब्रिस्तान हैं यह नाम प्राचीन ग्रीक अर्थ मृतकों का शहर से उपजा हैं अगला प्रस्न देखेंगे हाल ही में नाटो ने पहली बार किस देश में आर्केटिक चैलेंज एकसरसाइज 2023 का आयोजन किया है फ्रांस, यूनान, फिनलैंड या जर्मनी तो अभी हाल ही में नाटो ने फिनलैंड में आर्केटिक चैलेंज एकसरसाइज 2023 का आयोजन किया है अभ्यास में नाटो आवेदक स्वीडन के साथ नार्वे, युनाइटेड किंग्डम और सहयुत राज अमेरिका से लगभग एक हजार सहयोगी बल शामिल है अप्रेल में पस्चिमी गठवंदन में शामिल होने के बाद से फिनलैंड नाटो का सबसे नया सदस्य आर्केटिक छेतर में अपने पहले सैयुक्त प्रसिक्षन की मेजवानी कर रहा है अभ्यास यूरोप के सबसे बड़े तोप खाने प्रसिक्षन मेदानों में से एक रूसी सीमा के पास उत्तरी फिनलैंड के रोवा जारवी में हुआ है हमारा अगला प्रस्ण देखेंगे हाल ही में रैंगलर ने किसे अपना ब्रांड और मेजडर बनाया है सान्या नहवाल, गीता फोगाड, बविता फोगाड या इस्मृती मंधाना तो अभी हाल ही में रैंगलर ने इस्मृती मंधाना को अपने ब्रांड और मेजडर के रूप में चुना है एस टर्टल ओमनी प्राइबेट लिंटेड एक खुदरा कमपनी ने भारती क्रिकेटर इस्मृती मंधाना को अपने रैंगलर ब्रांड का ब्रांड नम्बेश्डर नियुक्त किया है कमपनी भारत में डेनिम ब्रांड की एक्सक्लूजिव लाइसेंजी है मंधाना ने अंतराश्री महिला क्रिकेट में अपनी जगह बनाई थी और अपनी असाधारन प्रतिफा और निडर द्रिष्टिकोंड से दुनिया भर के प्रशन्सुकों को मोहित किया है क्रिकेट के मैदान पर उनके फ्रदर्शन ने दो बार ICC महिला क्रिकेटर of the year की तरह उनकी प्रशंसा अर्जित की है हमारा अगला प्रश्ण है हाल ही में किसके द्वारा कथकली डांस थियेटर और विजुल नेरेटिव और सेक्रेड इंडियन माइम नमक पुस्तक का विमोचन किया गया है ब्रिनालिली सारा भाई, केके गोपाल कृष्णन, आनंद शिवरामन या रुकमिनी देवी तो अभी हाल ही में केके गोपाल कृष्णन द्वारा कथकली डांस थियेटर और विजुल नेरेटिव और सेक्रेड इंडियन माइम नमक पुस्तक का विमोचन किया है केके गोपाल कृष्णन ने हाल ही में कथकली डांस थियेटर और विजुल नेरेटिव और सेक्रेड इंडियन माइम नमक एक आकरशक पुस्तक का विमोचन किया है यह पुस्तक ग्रीन रूम कलाकारों के संघर्ष और लंबे समय तक मेकपों के दोरान बने अनूठे बंधनों पर ध्यान केंदित करते हुए कथकली की दुनिया में पर्दे के पीछे की जलब को पेश करती है अगला प्रशन है हाल ही में रूसी भाषा दिवस का मनाया गया है 4 जून, 5 जून, 6 जून या 7 जून तो अभी हाल ही में 6 जून को रूसी भाषा दिवस मनाया गया है हर साल 6 जून को संयुक्त राश्ट संयुक्त रूसी भाषा दिवस मनाता है जिसे 2010 में यूनेस को द्वारा अस्थापित किया गया था यह दिन आधुनिक रूसी भाषा के संस्थापक के रूप में जाने जाने वाले एक प्रसिद रूसी का अलेकजेंडर पुष्किन के जन्व दिन के साथ जुड़ा हुआ है इस पहल का उद्देश्य संयुक्त राष्ट की सभी 6 आधिकारिक भाषाओं अंग्रेजी, अर्वी, स्पेनिश, चीनी, रूसी और फ्रेंच के लिए समान मानिता और प्रशंसा को बढ़ावा देना है हमारा अगला प्रेशन है हाल ही में दक्षिन पूर्व अरव सागर के उपर उठे एक भयानक चक्रवात का क्या नाम रखा गिया है मोचा, कोमेन, बाइपर जाए या एलिटा तो अभी दक्षिन पूर अरब सागर के उपर एक चक्रवात उठने की संभावना जताई जा रही है जिसका नाम बाइपर जॉय रखा गिया है चक्रवात बाइपर जॉय एक निम्न दबाव का छेत्र है जो बर्तमान में दक्षिन पूर अरब सागर के उपर बना हुआ है बंगलादेश ने बीपर जोय नाम दिया जिसका बंगाली मेर्थ है आपदा तो ये रहे हमारे कुछ महत्पूर प्रशन आशा करते हैं आपको चानक्याइस अकेडमी तोरा चलाया जा रहा हम करेंट अफियर स्टेशन पसंदा रहा होगा चानक्याइस अकेडमी के और भी ऐस आते कंटेंट से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल आइकन को दवाना ना भूलें जिससे हमारा कोई भी कंटेंट मिस ना हो धन्यवाद